Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग डांस रिलेटेड डांसर्स वाले टॉपिक को कवर करने वाले हैं। टॉप 50 क्वेश्चंस हैं यहाँ पर, तो आप लोग कमेंट करके स्कोर जरूर बताइएगा कितना आपका स्कोर आया है। और ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आना फिक्स है। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करते हैं। यामिनी कृष्णमूर्ति, ओके, बहुत ही फेमस नाम है यामिनी कृष्णमूर्ति। वो किस शास्त्रीय नृत्य से जुड़ी हुई हैं? ओके, तो Yamini Krishnamurthy is known for which classical dance form? तो आप क्या कहेंगे? भारतनाट्यम एंड कुचिपुड़ी कहेंगे। ओके, ये दोनों डांस से ये रिलेटेड है यामिनी कृष्णमूर्ति। नेक्स्ट है, Who among the following Indian dancers was the first woman in Indian history to be nominated as a member of the Rajya Sabha? तो वो कौन है जो भारतीय इतिहास में राज्यसभा के सदस्य के रूप में मनोनीत हुई थी? तो रुक्मणी देवी अरुंडेल होगा। ओके, यस, नेक्स्ट क्वेश्चन है, माधवी मुदगल भारत के किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित हैं? तो ये भी नाम आप याद कर लीजिए माधवी मुदगल का, ये भारत के किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित हैं? तो ओडिसी से संबंधित है। ओडिसी कहाँ का क्लासिकल डांस है? तो आप जानते हैं ओडिशा का है। नेक्स्ट है, who received the Abhinandan Saroja national award 2021 by the National Institute of Indian Classical Dance? तो किसे जो है मिला था ये अभिनंदन सरोजा नेशनल अवार्ड 2021 में? तो ये मिला था अपर्णा सतीसन को। बहुत ही फेमस नाम है अपर्णा सतीसन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु बिपिन सिंह किस शास्त्रीय नृत्य शैली के लिए जाने जाते हैं? गुरु बिपिन सिंह ये मणिपुरी डांसर हैं। नेक्स्ट है, who among the following is the first Odissi dancer from Odisha to have received the Padma Vibhushan in the year 2000? तो कौन वर्ष 2000 में पद्म विभूषण प्राप्त करने वाले पहले ओडिसी नर्तक थे? तो वो है केलू चरण महापात्रा। ओके, नेक्स्ट है, who among the following was the first to bring the concept of modern dance to India with his novel approach and work? Okay, तो ये कौन थे? तो इनका नाम है उदय शंकर। ओके, नेक्स्ट है कमला नारायण, ये किस क्लासिकल डांस से रिलेटेड है कमला नारायण? तो आप कहेंगे कमला नारायण जो है भरतनाट्यम डांस से रिलेटेड है। भरतनाट्यम आप जानते हैं तमिलनाडु का क्लासिकल डांस है। नेक्स्ट है राधा श्रीधर। राधा श्रीधर को संगीत नाटक अकादमी अवार्ड मिला था 2018 में। ओके, और ये कौन सा क्लासिकल डांस करते हैं राधा श्रीधर? तो आप कहेंगे भरतनाट्यम। देखिए एग्जाम में भरतनाट्यम कथक से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। ओके, नेक्स्ट है सोनल मानसिंह। सोनल मानसिंह, इनको भी अवार्ड दिया गया था संगीत नाटक का 1987 में। और ये कौन सा क्लासिकल डांस करती हैं सोनल मानसिंह? तो आप कहेंगे ओडिसी डांसर। नेक्स्ट है तंजोर बाला सरस्वती, इनको टी बाला सरस्वती भी कहते हैं। ये कौन सा क्लासिकल डांस करते हैं? तो आप कहेंगे भरतनाट्यम। नेक्स्ट है which Bharatanatyam dancer become, uh, became the second youngest dancer to be honoured with the Padma Shri award in 1991? तो ये कौन है? ये है अलारमेल वल्ली। नेक्स्ट है Indrani Rahman was associated with which classical dance of India? Indrani Rahman Bharat के किस शास्त्रीय नृत्य से जुड़ी थी? भरतनाट्यम डांस, ओडिसी डांस, तो क्या होगा? इंद्रानी रहमान जो है ये भरतनाट्यम के साथ साथ जो है ओडिसी डांस भी करती हैं, नो डाउट। नेक्स्ट है अपर्णा सतीसन, ठीक है, जिनको प्रेस्टिजियस नेशनल नृत्य शिरोमणि अवार्ड 2022 में मिला था। और ये अपर्णा सतीसन जो है ये कौन से क्लासिकल डांस से रिलेटेड हैं? तो कुचिपुड़ी डांसर हैं अपर्णा सतीसन। नेक्स्ट है पंडित बिरजू महाराज। बिरजू महाराज जितने भी महाराज वाले हैं, लच्छू महाराज, अच्छा अच्छन महाराज, बिरजू महाराज, है ना, ये सब कथक डांसर हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए कलामंडलम कल्याणी कुटी अम्मा। अब देखिए कला, जैसे कि आप पीएचडी करते हैं तो आपको डॉक्टर का टाइटल मिल जाता है, उसी तरीके से जो है कलामंडलम जो टाइटल है ये केरल साइड में दिया जाता है। केरल का दो क्लासिकल डांस है, आप जानते हैं कि मोहिनीअट्टम और कथकली, ठीक है। तो कलामंडलम जहां भी आप देखें तो आपको समझ जाना है कि केरल का ये क्लासिकल डांस होगा, मतलब 99% है कि वो केरल का क्लासिकल डांस से रिलेटेड डांसर्स होंगे, क्योंकि यहाँ पर भी जो है वो डांस में जब वो चीज अचीव कर लेते हैं तो उनको कलामंडलम दे दिया जाता है। तो यहाँ देखिए मोहिनीअट्टम, मोहिनीअट्टम कहाँ का क्लासिकल डांस है? तो केरल का है, आप जानते हैं। और ऑप्शन में भी देखिए मणिपुरी है, कुचिपुड़ी है, ओडिसी है, मोहिनीअट्टम है। ओके, आपके लिए प्रॉब्लम तब क्रिएट होगा जब मोहिनीअट्टम के साथ में कथकली भी दे देगा तब होगा, लेकिन वो कम चांस है।
समझ गए आप? जैसे महाराज आप देखेंगे तो आपको कथक लगाना है, उसी तरीके से कलामंडलम देखेंगे तो मोहिनीअट्टम या कथकली में से कोई एक होगा। नेक्स्ट है Padma Vibhushan winner Pandit Birju Maharaj was a famous dash dancer. तो बिरजू महाराज कथक डांसर हैं। नेक्स्ट है which famous Indian Kathak dancer received the Padma Vibhushan in 1986? तो 1986 में किस प्रसिद्ध भारतीय कथक नर्तक को पद्म विभूषण मिला था? तो ये मिला था पंडित बिरजू महाराज को। नेक्स्ट है who among the following dancers was the first Odissi dancer of foreign origin to be conferred the Padma Shri in 2006? तो फर्स्ट ओडिसी डांसर कौन है फॉरेन ओरिजिन के जिनको पद्म श्री मिला था 2006 में? तो वो है इलियाना सिटारिस्टी। ओके, नेक्स्ट है फर्स्ट ट्रांसजेंडर भरतनाट्यम डांसर जिनको पद्म श्री मिला था 2019 में। तो फर्स्ट ट्रांसजेंडर भरतनाट्यम डांसर कौन है? तो इनका नाम है नर्तकी नटराज। नेक्स्ट है पंडित राजेंद्र गंगानी, ये कौन से क्लासिकल डांस से रिलेटेड हैं? पंडित राजेंद्र गंगानी जो है ये कथक डांसर से रिलेटेड हैं। नेक्स्ट है रुकमणी देवी अरुंडेल। तो ये जो रुक, रुकमणी अरुंडे, रुकमणी देवी अरुंडेल है ये किस शास्त्रीय नृत्य से जुड़ी थी? तो ये हो जाएगा भरतनाट्यम से। नेक्स्ट है which famous Bharatanatyam dancer was awarded with the Padma Bhushan in 1957, अब Padma Vibhushan in 1977। Bengali film director Satyajit Ray made a documentary on her. तो ये किस डांसर की बात हो रही है? ये हो रही है टी बाला सरस्वती के बारे में। ओके, देखिए ये जो टॉपिक है आपका डांस रिलेटेड डांसर, इसके सबसे ज्यादा क्वेश्चन सीएचएसएल के एग्जाम में ही पूछे गए हैं। जो भी मेन एग्जाम होता है ना, सीपीओ का, स्टेनो का, सीएचएसएल का, सीजीएल का, एमटीएस का, फेज 12 का, इन सारे एग्जाम में से अगर सबसे ज्यादा क्वेश्चन अगर पूछा जाता है तो वो सीएचएसएल में पूछा जाता है। नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा होते हैं। नेक्स्ट है मिन्नाती मिश्रा, ये किस क्लासिकल डांस से रिलेटेड है मिन्नाती मिश्रा? तो आप कहेंगे ओडिसी डांसर है। नेक्स्ट है मृणालिनी साराभाई, ये कौन सा क्लासिकल डांस करती हैं मृणालिनी साराभाई? तो आप कहेंगे मृणालिनी साराभाई भारतनाट्यम के अलावा कथकली डांसर भी हैं। तो आप याद रखेंगे भरतनाट्यम एंड कथकली। नेक्स्ट है पद्मजा रेड्डी। अब देखिए जैसे कि महाराज वाला मैंने बताया आपको कथक से रिलेटेड, कलामंडलम वाला मैंने आपको बताया कि केरल से रिलेटेड, उसी तरीके से रेड्डी अगर आपको कहीं पे देखे तो आप समझेंगे कुचिपुड़ी हो जाएगा। ओके, पद्मजा रेड्डी हो गया, राधा रेड्डी हो गया, ठीक है।
वेमपति चिन्ना सत्यम, ये कौन सा क्लासिकल डांस करते हैं? वेमपति चिन्ना सत्यम, तो आप कहेंगे कुचिपुड़ी डांसर हैं। ओके, नेक्स्ट है जावेरी सिस्टर्स। जावेरी सिस्टर्स ये कौन सा क्लासिकल डांस करते हैं? तो मणिपुरी करते हैं। ओके, नेक्स्ट है गुरु बिपिन सिंह। गुरु बिपिन सिंह जो है ये कौन सा क्लासिकल डांस से रिलेटेड है? मणिपुरी। मणिपुरी के, मणिपुरी डांस के इनको जनक भी कहा जाता है गुरु बिपिन सिंह। बहुत पुराने ये डांसर हैं गुरु बिपिन सिंह। नेक्स्ट है शोभना नारायण। शोभना नारायण कौन सा क्लासिकल डांस करती हैं? तो ये कथक डांसर हैं। ओके, नेक्स्ट है which classical dancer among the following was the youngest recipient of the Padma Bhushan in 1992? तो कौन सा शास्त्रीय नर्तक 1992 में सबसे कम उम्र में पद्म विभूषण पाने वाला था? तो उनका नाम है सोनल मानसिंह। ओके, नेक्स्ट देखिए which of, which of the following dancer won a Sangeet Natak Akademi Award in 2004? किसे संगीत नाटक अकादमी अवार्ड मिला है 2004 में? तो ये मिला है जतीन गोस्वामी को। ओके, नेक्स्ट है श्रीमंत शंकरदेव। श्रीमंत शंकरदेव को किस नृत्य शैली के लिए मान्यता मिली? ये कौन सा क्लासिकल डांस करते हैं? सत्रिया डांसर हैं। शंकरदेव जो है ये नाम आप याद कर लें सत्रिया से। नेक्स्ट है तपन कुमार पटनायक। तपन कुमार पटनायक ये कौन सा क्लासिकल डांस करते हैं? तो छऊ डांसर हैं। ओके, ये जो छऊ है ये सेमी क्लासिकल डांस है। तीन राज्यों में प्रमुख रूप से किया जाता है डिफरेंट डिफरेंट नाम से, जैसे कि वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल के अलावा उड़ीसा हो गया, उड़ीसा के अलावा झारखंड हो गया। ओके, नेक्स्ट है ई कृष्ण अय्यर। ये कौन सा क्लासिकल डांस करते हैं? तो ई कृष्ण अय्यर भारतनाट्यम डांसर हैं। नेक्स्ट है रासेश्वर सैकिया बारबयान। अब देखिए एक और इंपॉर्टेंट चीज कि आपको कहीं भी बारबयान दिखे तो आपको समझना है सत्रिया डांसर होगा यहाँ पर, ठीक है। यहाँ भी उसी तरीके से जैसे कि कला मंडलम जो है कि केरल साइड में टाइटल दिया जाता है, है ना, उसी तरीके से असम साइड में बरबयान टाइटल दिया जाता है, ठीक है। बारबयान, बोरबयान ऐसे करके है, ठीक है। रासेश्वर सैकिया यहाँ पर बारबयान दिया हुआ है। इसके अलावा कोई भी नाम हो और उसके बाद जो है ये बोरबयान, बारबयान या टाइटल मिल जाए तो सत्रिया डांसर समझना है आपको। नेक्स्ट है गुरु पंकज चरण दास। ये कौन सा क्लासिकल डांस करते हैं? तो गुरु पंकज चरण दास ओडिसी डांसर है। नेक्स्ट है गुलाबो सपेरा। ये कौन सा क्लासिकल डांस है? सॉरी, क्लासिकल डांस नहीं, ये फोक डांस से रिलेटेड है गुलाबो सपेरा। ये कालबेलिया डांसर हैं। ओके, आपको नाम से लग रहा होगा कि गुलाबो सपेरा किसी मेल का नाम होगा, लेकिन ये फीमेल है। ओके, कालबेलिया आप जानते हैं राजस्थान का ये डांस है, फोक डांस है। Uday Shankar, Uday Shankar was an Indian dancer best known for creating a fusion style of dance.
नेक्स्ट है Akham Lakshmi Devi received the Sangeet Natak Akademi award in 2018 for her contribution to Manipuri dance. तो अखम लक्ष्मण देवी जो है ये मणिपुरी डांसर हैं। गोपिका वर्मा ये मोहिनीअट्टम डांसर हैं। नेक्स्ट है इनमें से कौन सा डांसर रिलेटेड है ओडिसी से, तो सुजाता महापात्रा हैं ओडिसी डांसर। नेक्स्ट है आपका मालिका साराभाई। मालिका साराभाई जो है ये कुचिपुड़ी और भरतनाट्यम डांसर है। उसके अलावा देखिए गुसादी डांस से रिलेटेड कौन सा यहाँ पर डांसर है, तो गुसादी से रिलेटेड जो है कनक राजू जो है वो डांसर है। ओके, तो गुदासी, अ, गुसादी जो है, अ, ये इससे रिलेटेड कनक राजू हैं। अब देखिए सत्रिया डांस से रिलेटेड कौन-कौन से डांसर हैं, तो आप यहाँ पर देखिए, अ, गुनाकांत दत्त बोरबयान, श्रीमंत शंकरदेव और टंकेश्वर हजारिका बोरबयान। तो आप देख रहे हैं सत्रिया के ये तीन इंपॉर्टेंट डांसर हैं। बोरबयान ये टाइटल आप देख रहे हैं तो ये सत्रिया से रिलेटेड है। शंकर देव आपको दिखे तो ये सत्रिया से रिलेटेड है, तो याद कर लेंगे आप। ओडिसी डांस से रिलेटेड देखिए गुरु पंकज चरण दास, सोनल मान सिंह, केलू चरण महापात्रा, एलियाना सिटीरिस्टी, माधवी मुदगल, मिनाती मिश्रा, ये सब ओडिसी डांसर हैं। उसके अलावा मणिपुरी देखिए दर्शना जावेरी, गंभीनी देवी, गुरु बिपिन सिंह, चारू सीजा माथुर, बिम्बावती देवी, ये सब मणिपुरी डांसर हैं। कुचिपुड़ी से रिलेटेड अपर्णा सतीसन, राधा रेड्डी, राजा रेड्डी, पद्मजा रेड्डी, भामा कलापम, वेमपति चिन्ना सत्यम, वेदांतम सत्यनारायण शर्मा, ये सब कुचिपुड़ी डांसर हैं। इसके अलावा एक और है सितेंद्र योगी। सितेंद्र योगी को भी कुचिपुड़ी का जनक कहा जाता है, ठीक है, तो सत्येंद्र यादव भी याद रखेंगे। कथक से रिलेटेड देखिए सितारा देवी, बिरजू महाराज, शोभना नारायण, शंभू महाराज, ठीक है। उसके अलावा सोनियाना हजारीलाल, रोशन कुमारी, राजश्री सिरके, मंजारी चतुर्वेदी, स्वास्ति सेन, गोपिका कृष्णा, गोपी कृष्णा, नाहिद सिद्दीकी, रोहिणी भाटे, कुमारी कमला, ये सब कथक से रिलेटेड हैं। तो इस तरीके से हम लोगों ने डांस रिलेटेड डांसर्स का रिवीजन कर लिया है। तो आप लोग ये, ये वीडियो में जितने भी डांसर्स के बारे में बताया गया है वो अच्छे से याद कर लीजिए, क्वेश्चन यहीं से आपको देखने को मिलेंगे। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।